दोस्तों आज का video आप लोग के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है, लेकिन video शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि आज मैं एक ऐसा उपाय share kr ri हूं जिसमें आप रोटी से, एक मोटी रोटी से आप कैसे अपने मोच के दर्द को दूर कर सकते हो, अपने मोच को ठीक कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये video फेक लग रहा है तो मैं आपको बिल्कुल इस video को, video पे रुकने को नहीं कहूँगी, लेकिन आपको बता दूँ हंड्रेड परसेंट ये नुस्खा सही है। ये खुद आ, मेरे घर में यूज किया जाता है। जब भी अगर आपको अंदरूनी चोट लग गई हो, मोच लग गई हो, तो इस नुस्खे को मैं बचपन से ट्राई करते देख रही हूँ, इसलिए मुझे इस नुस्खे पर हंड्रेड परसेंट बिलीव है और इसका रिजल्ट भी मैंने देखा है। तो मैं आपसे तभी कहूँगी इस video पे रुकने को जब आपको मेरी बातों पे यकीन होगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप मोच के दर्द पे बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो इस video को पूरा देख लीजिएगा, ट्राई करिएगा और ट्राई करने के बाद अपना अनुभव कमेंट्स बॉक्स में जरूर share करिएगा। तो चलिए मैं आपको बता दूं एक छोटी सी मोटी सी रोटी से कैसे आप अपने मोच के दर्द को दूर कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे सामने आटा है। दोस्तों ये नॉर्मल आटा है जो हम रोटी बनाते हैं, ठीक है, जो आप आप रोटी डेली हमारे घर में बनती है, तो थोड़ा सा आटा आपको निकाल लेना है, इतना आटे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, इससे आधा आटा लेना है। या अब जो भी आटा घर में बनता है रोटी बनाने के लिए, आप वही आटा ले सकते हो और एक रोटी आपको बनानी है इससे, ठीक है। मैं आपको बना के दिखाती हूँ। थोड़ा सा हाथ में आटा चिपकेगा तो आप यहाँ पे सूखा आटा लगा सकते हैं, ठीक है। आपको रोटी बनानी है कुछ इस तरह, इसे बेलना नहीं है आपको, ऐसी ही रोटी बनानी है, ठीक है। और आटा लगाकर, एक मिनट, आटा लगाकर इस रो, इस रोटी को आपको थोड़ा सा इस तरह फैलाना है, ठीक है। इस तरह आपको एक छोटी सी मोटी सी रोटी आपको बनानी है। दोस्तों आ, मोटी रोटी इसलिए बनाई जाती है क्योंकि जब हमें मोच लगती है, जब हमारे शरीर में सूजन आती है, ठीक है, अंदर कहीं चोट होती है, तो उसकी सिकाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये मोटी रोटी सिकाई करने के काम आती है, जिससे जो चोट है बहुत जल्दी खिंचती है, ठीक है, बहुत जल्दी ठीक होती है और सूजन बहुत जल्दी उतरती है। तो आपको ये रोटी बनानी है कुछ ऐसी। अभी और भी प्रोसेस है, तो चलिए आगे का प्रोसेस हम लोग कर लेते हैं। तो आपको क्या करना है, इसे सेकना है। तो सेकना कैसे है, चलिए मैं आपको सेक के दिखाती हूँ। अब आपको तवे को थोड़ा ना गर्म करना है, ठीक है। थोड़ा सा तवा गर्म हो जाए फिर आपको एक काम करना है, ये जो रोटी हमने बनाई है, ठीक है, इस रोटी को हमें तवे पे ऐसे डाल देना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, कुछ सेकंड के लिए, लगभग आपको 20 से 30 सेकंड रोटी रखनी है, ठीक है। थोड़ा सा नीचे से ये थोड़ी सी लाल हो जाए और इसे पलटना नहीं है। जी हाँ, बिना पलटे हमें ये रोटी सेकनी है। तो थोड़ा सा हम इसे लाल हो जाने देते हैं।
दोस्तों तवा यूज करा होगा तो ये नीचे से बिल्कुल नहीं चिपकेगी, लेकिन आप नया तवा चढ़ा रहे हैं तो ये थोड़ी सी चिपक जाएगी, तो उस, उसका आप बिल्कुल मत डरिए, ठीक है। अब मैं फ्लेम को थोड़ा सा धीमे कर दूंगी और फिर हमें इसमें लगाना है मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल। दोस्तों सरसों के तेल में कुछ ऐसी क्षमता होती है जो हमारे चोट को खींच लेती है, बहुत जल्दी हमारे घाव को भरती है, सूजन, बहुत जल्दी हमारे घाव को भरती है, सूजन को दूर करती है। इसमें एंटीसेप्टिक एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है, इसलिए सरसों, सरसों के तेल का इस्तेमाल किया जाता है रोगों को दूर करने के लिए। और दूसरा हमें इसमें इस्तेमाल करना है थोड़ी सी हल्दी। जी हाँ दोस्तों, हल्दी आप सभी जानते हो बहुत से रोगों में इफेक्टिव है, खासकर चोट को भरने में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। इसमें भी एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, ठीक है। तो हम इसमें थोड़ी सी चुटकी भर हल्दी को छिड़क देंगे, ठीक है। ऐसे आपको बनाना है। और इस पे आप डाल सकते हैं थोड़ा सा सेंधा नमक। अगर आपके पास सेंधा नमक ना हो तो आप जो साधारण नमक यूज करते हो खाने में, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों इसमें सरसों का तेल हो, चाहे हल्दी हो, चाहे नमक हो, इन तीनों की तासीर गर्म होती है। गर्म तासीर होने की वजह से ये चोट को जल्दी भरती है, सूजन को दूर करती है, ठीक है। और जो अंदरूनी चोट है, जैसे मोच है, कभी-कभी हमारा खून जम जाता है, काला सा नहीं पड़ जाता निशान, उसे कहते हैं खून जमना। तो खून को छिटकाती है, जिसके वजह से आपकी वो चोट ठीक हो जाती है, दर्द को खींच लेती है। तो इस तरह हमें इसे गर्म करना है, ठीक है, इसे पलटना नहीं है। अब इसे क्या करना है, मैं इसे उठा लेती हूँ। ये देखिए, ये मेरा तवा बिल्कुल भी क्या था, बिल्कुल भी इसमें तेल नहीं लगा था, इसलिए थोड़ा सा चपका है। तो दूसरी तरफ कुछ ऐसे ये सिक जाएगी, आप देख सकते हैं, ठीक है, इस तरह हो जाएगी। और एक तरफ से हमें ऐसे रखना है। अब हमें क्या करना है, इसे हल्का गुनगुना, बहुत ज़्यादा गर्म बांधेंगे तो क्या होगा कि आप जल जाओगे, ठीक है। आपको हल्का गुनगुना, इसे थोड़ा सा और गर्म कर लेते हैं, ठीक है। आपको गर्म ही से बांधना है, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्म नहीं कि जल जाओ, ठीक है, हल्का सा गर्म बांधना है आपको। दोस्तों ये उपाय जब भी मोच आ जाए आपको तो तुरंत करिए। और हाँ, अगर आपके घुटनों के दर्द से आप परेशान हो तब भी अगर डेली इसको उपाय को करते हो, आप कुछ आप कुछ ही दिन में देखोगे आपका घुटने का दर्द जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। चलो फिर मैं आपको बता दूं, तो चलिए अब मैं आपको दिखा दूं आपको ये जो नुस्खा है, ये जो रोटी है कैसे चोट पे बांधनी है।
तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बता दूं ये जो रोटी है आपको कैसे बांधनी है। दोस्तों मान लीजिए चोट लग गई है हाथ में, ठीक है, और मोच आ गई है हाथ पैर में, आपको किसी भी अंग में मोच आ गई है तो, तो आपको कुछ इस तरह रोटी रखनी है। तो इस तरह हम हाथ पर, यानी आपको जहाँ पे भी चोट लगी है, हमें इस रोटी को रखना है। दोस्तों ये जो रोटी है काफ़ी देर तक गर्म बनी रहेगी और आपकी चोट की सिकाई करेगी, जिससे जो चोट है वो जल्दी खिंच जाएगी, ठीक है। आप इसे बॉडी के किसी पार्ट में जहाँ पे भी आपको चोट लगी है, चाहे वो हाथ हो, चाहे वो पैर हो, चाहे वो कंधा हो, आप कहीं पर भी इस रोटी को बांध सकते हो। बहुत ही अच्छी तरह से सिकाई करती हो और जो चोट है बहुत, बहुत ही तेज़ी से सीख बहुत ही तेज़ी से खींचती है। तो आपको क्या करना है, आपको इस रोटी को बांध देना है। कुछ ऐसे मैं आपको रफली बांध कर दिखा रही हूँ, ठीक है। जो भी आपके पास पट्टी है, पट्टी नहीं है तो साड़ी का जो फॉल है आप उससे भी ये रोटी बांध सकते हो, ठीक है। जो साड़ी का फॉल है उसे मत फेंका करिए, कभी-कभी पट्टियाँ नहीं मिलती, उसे साफ़ करके रख लीजिए, धुल कर रख लीजिए डिटॉल से, उसके बाद आप उसका यूज कर सकते हो। कभी भी आपको चोट लग रही है बांधने में तो पट्टी बांधने में तो काफ़ी ज़्यादा वो यूजफुल हो जाती है। तो इस तरह आपको पट्टी बांध लेनी है अपने चोट पर। अब क्या करना है, आपको इसे सारी रात के लिए यूं ही छोड़ देना है। अगर आप रात में बांध रहे हो तो इस तरह छोड़ दीजिए, और मैं राय दूंगी कि रात में ज़रूर इस उपाय को करिएगा। और अगर आप दिन में बांध रहे हैं तो आपको क्या करना है, इसे दो से तीन घंटे तो बिल्कुल नहीं खोलना है, अच्छे से सिकाई हो जाने दीजिए, ठीक है, और उसके बाद इसे खोलिए। दोस्तों आप पहली बार में देखोगे आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। लेकिन दोस्तों अगर आपकी चोट कभी-कभी होती है ना, जो मोच होती है बहुत ज़्यादा आ जाती है पैर में, तो आपको एक से दो दिन इस उपाय को करना है। दिन में दो बार आप यूज कर सकते हो। और अगर आप रोटी नहीं बनाना चाहते हो बार-बार, तो आप उसी रोटी को भी सेक सकते हो, ठीक है। बांधने से वो रोटी ख़राब नहीं होती है, फिर से सेक दीजिए, फिर से वो वर्क करेगी। लेकिन हो सके तो आप नई रोटी भी बना सकते, और अगर आपका मन करे तो आप नई रोटी भी बना सकते हो। तो इस तरह आपको रोटी को बांध देना है, ठीक है। मैंने बहुत अच्छे से नहीं बांधा है, बिल्कुल रफली इसे बांधा है, क्योंकि मैं सिर्फ आपको डेमो दिखा रही हूँ। इस तरह आप इसे बांध दीजिए और इसे पूरी रात के लिए यूं ही छोड़ दीजिए। आप देखेंगे अगर आपको हल्की चोट आई है तो एक ही बार में ये बिल्कुल चोट को खींचकर ठीक कर देगी, आपका दर्द खत्म हो जाएगा, बिल्कुल भी सूजन खत्म हो जाएगा। और दोस्तों इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत ही पुराना नुस्खा है। हो सकता है आप में से बहुत से लोग ये नुस्खा पहले ही जानते हैं। अगर आप जानते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि बहुत से लोगों को विश्वास नहीं होता कि बहुत से लोग हर नुस्खे को फेक समझते हैं, बट नहीं, आयुर्वेदिक घरेलू नुस्खे बहुत अच्छी तरह से वर्क करते हैं। जब ये अंग्रेजी दवाइयाँ नहीं होती थी तो यही सब नुस्खे काम आते थे। तो दोस्तों अगर आपको मोच आ गई है तो ज़रूर इस नुस्खे को ट्राई करना, और ट्राई करने के बाद अपना अनुभव कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर करना मेरे साथ, मेरे व्यूवर्स के साथ। तो दोस्तों ये था आज का बहुत ही सरल, बहुत ही सटीक घरेलू उपाय मोच को दूर करने का।
मोच को दूर करने का। I hope ये जो आज का नुस्खा है आपके काम आ सके, आपके लिए यूजफुल हो। तो अगर आपके लिए यूजफुल हो, अगर आज का वीडियो आपके लिए यूजफुल है तो प्लीज़ इसे लाइक करना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फैमिली मेम्बर में, अपने दोस्तों के साथ। दोस्तों आ, पहले दोस्तों पहली बार चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। फिलहाल दोस्तों इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में ऐसे ही किसी होम रेमडी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।